Hello Dosto, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो देख दोस्तों, एक IT company जिसने अभी हाल फिलहाल में दो सौ रुपये का पर शेयर के हिसाब से dividend का अनाउंसमेंट कर दिया है। मतलब दोस्तों यहाँ पर SHARE HOLDER की LOTTERY लग रही है एक प्रकार से। दो सौ रुपये बहुत बड़ा दोस्तों ये अमाउंट होता है एक शेयर के ऊपर, बिना कुछ करे इतना बड़ा profit मिलना। अगर आपके पास 200 क्वांटिटी है, 100 क्वांटिटी है, 10 क्वांटिटी है तो आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो इसी प्रकार से दोस्तों उस कंपनी का भी वैल्यूएशन मार्केट में काफ़ी शानदार है, क्योंकि वो एक IT sector से बिलोंग करती है। अब वो कौन सी कंपनी है, किस प्रकार से काम करती है, ये सब चीज़ हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यही बोलूँगा, अगर मैं आप लोगों को Profit guru channel पे नए हो तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाइए दोस्तों। वीडियो पसंद आ रहा हो वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों upstox और Angel broking का लिंक दिया है, वहां पर जाइए, फ्री में demat account open करिए और हमारे साथ Nifty bank Nifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए। तो चलिए दोस्तों चलते हैं हम सबसे पहले उस कंपनी की कुछ फाइनेंशियल कंडीशन देखने हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे एनएससी बीएसई दोनों पे कंपनी लिस्टेड मिलेगी। स्टॉक का जो मार्केट कैपिटल है आप देख सकते हो लगभग दोस्तों तीस हजार छः सौ तिरासी करोड़ का, ठीक है। Then उसके बाद पी अर्निंग रेशियो देखेंगे सत्रह दशमलव चार का है। स्टॉक का आर ओ सी ई मतलब रिटर्न ऑन एम्प्लॉय की अगर मैं बात करता हूँ छत्तीस दशमलव सात परसेंट का है। आर ओ ई मतलब दोस्तों रिटर्न ऑन इक्विटी की अगर मैं बात करता हूँ छब्बीस दशमलव तीन का है। बुक वैल्यू देखेंगे सात सौ छियानवे का है। करेंट मार्केट प्राइस पैंतीस सौ पैंसठ रुपये का है, बावन बिग का है और बावन बिग का लो देख सकते हो। Then उसके बाद फेस वैल्यू पाँच रुपये की, तो आप लोगों को कुछ चीज़ें यहाँ पर अच्छी लगी होगी। Then उसके बाद dividend यील्ड देखें तो पाँच दशमलव छः एक परसेंट की है इस कंपनी की, मतलब काफ़ी अच्छी खासी dividend यील्ड लेके बैठी हुई है। Then उसके बाद कंपनी के नीचे कुछ अच्छी चीज़ें जानते हैं, जैसे आप देख सकते हो company is almost debt free, ठीक है, मतलब कंपनी के ऊपर डेट नहीं है। स्टॉक का जो प्रोवाइडिंग है गुड dividend यील्ड, ठीक है, वो काफ़ी बेहतरीन है। Company has good return on equity track ratio, company के जो एक शेयर ने लास्ट तीन साल में लगभग साढ़े छब्बीस परसेंट तक का रिटर्न दिया है, ठीक है। कंपनी जो साल में सड़सठ दशमलव अस्सी परसेंट तक का dividend बांट देती है, तो ये हमारे लिए काफ़ी अच्छी बात हो जाती है कि कंपनी में इतनी सारी अच्छी न्यूज़ है, ठीक है। Then उसके साथ अगर देखिए कंपनी के हर क्वार्टर्स के रिजल्ट को, तो आप देख सकते हो क्वार्टरली रिजल्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। आप देखेंगे जून 2018 में कंपनी ने 1345 करोड़ की सेल्स की थी, सितंबर 2018 में 1213 करोड़ की, दिसंबर 2018 में 1186 करोड़ की। तो इस प्रकार से आप देख सकते हो कंपनी की सेल्स ग्रोथ कोई सी से महीने में मतलब कोई से क्वार्टर में इंक्रीज हो जाती है, कहीं पर डिक्रीज हो जाती है। ऐसे करके दोस्तों आप देखेंगे तो मार्च मतलब कंपनी एक रेंज में ही अपनी क्या कर रही है दोस्तों, सेल्स ग्रोथ कर रही है, ना तो कभी ज़्यादा ना तो कभी कम, मतलब 1100 से 1300 के अंदर अंदर ये अपनी सेल्स ग्रोथ ईजिली तरीके से कर रही है। तो मतलब देखा जाए तो कंपनी धीरे धीरे कंपनी का बिजनेस बढ़ रहा है, लेकिन उतना नहीं बढ़ रहा है जितना वो सोच रही है, मतलब एक रेंज में ही बढ़ रहा है, ठीक है। जब इसके साथ साथ प्रॉफिट की बात करें तो आप देख सकते हो कंपनी का प्रॉफिट भी एक रेंज में ही निकल रहा है, लगभग 300 करोड़ से लेके साढ़े चार सौ पाँच सौ करोड़ तक। आप देख सकते हो मार्च 2021 वाला जो क्वार्टर है, जो अभी करेंट वाला, उसमें कंपनी को 460 करोड़ का प्रॉफिट हुआ। लास्ट के तीन क्वार्टर यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, दो तीन क्वार्टर यहाँ पर नजर डाल सकते हो और 2019 2018 से यहाँ पर नज़र डाल सकते हो। मतलब एक रेंज में सेल्स ग्रोथ है तो एक रेंज में ही कंपनी का प्रॉफिट भी है। देन उसी के साथ साथ हम देखिए कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस जो पूरे साल भर में होता है, यहाँ पर कुछ कंपनी की ओरिजिनल कंडीशन हमें पता चलेगी, ठीक है। तो आप देख सकते हो कंपनी ने मार्च 2010 में अट्ठाईस करोड़ की सेल्स की थी, 11 में आप देख सकते हो, 12 में, 13 में, 14 में आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। 15 में भी सेल्स ग्रोथ बढ़ी, मतलब दोस्तों 10 से 15 तक पूरी सेल्स ग्रोथ बढ़ते देखने को मिल रही है। 16 में इकतालीस सौ इकतीस, ठीक है, 17 में चौवालीस सौ सत्ताईस, मतलब अगर देखें तो कंपनी की सेल्स ग्रोथ दोस्तों लगभग 2018, 2010 से 2018 तक कंपनी की सेल्स ग्रोथ दोस्तों पूरी हमें बढ़ते देखने को मिली और खास में 2019 भी जोड़ लीजिए, मतलब 9 साल कंटिन्यूसली कंपनी की सेल्स ग्रोथ बढ़ी है। देन उसके साथ अगर देखिए मार्च 2020, मतलब जो पेंडेमिक वाला साल था, उसमें कंपनी की सेल्स ग्रोथ थोड़ी सी पीछे रही है, लगभग दोस्तों आप देखें तो 100 करोड़ के आसपास। देन उसके बाद मार्च 2021 उनचास सौ अड़तालीस करोड़, एक बार फिर से वो, तो यहाँ पर कंपनी की ओरिजिनल वैल्यूएशन पता चली। तो हो सकता है कि कंपनी उसके बाद प्रॉफिट भी किस प्रकार से निकाले, देखिए सात सौ चौहत्तर, ग्यारह सौ ग्यारह करोड़, नौ सौ, ठीक है, एक हज़ार पिचहत्तर, तेरह सौ, साढ़े तेरह सौ, तो ऐसा कंपनी प्रॉफिट भी निकाल रही है। अगर लास्ट ईयर की बात करें दोस्तों 2020 की, तो वहाँ पर चौदह सौ बासठ करोड़ का प्रॉफिट था और यहाँ पर 2021 की बात करें तो सत्रह सौ बासठ करोड़ का प्रॉफिट है। मतलब देखा जाए तो कंपनी का जो मोमेंटम है वो काफ़ी शानदार हमें देखने को मिल रहा है। मतलब अभी अगर हम इसमें इन्वेस्टमेंट करते हैं तो दोस्तों हमें कुछ दिक्कत भी नहीं होने वाली है। और दोस्तों यहाँ पर अगर हम इसका लास्ट ट्रेड देखें तो ट्रेड में किस प्रकार से मोमेंटम के आप देख सकते हो, पैंतीस सौ तिरपन रुपये पे स्टॉक क्लोज हुआ है, लगभग एक रुपये नब्बे पैसे के आसपास, ठीक है, सॉरी दोस्तों एक एक दशमलव नब्बे परसेंट चढ़ के। प्रीवियस क्लोज चौंतीस सौ सत्तासी रुपये, आप देखेंगे स्टॉक ओपन होता है करीबन पैंतीस सौ पच्चीस रुपये, मतलब काफ़ी बेहतरीन गैप अप ओपनिंग लेता है। हाई लगाता है पैंतीस सौ नब्बे का, लो लगाता है दोस्तों चौंतीस सौ छिहत्तर रुपये का। देखा जाए तो काफ़ी इंटरेस्टिंग मोमेंट हमें देखने को मिला है। उसी के साथ साथ आप देख सकते हो स्टॉक में जो वॉल्यूम रहता है बहुत कम देखने को मिलता है, मात्र डेढ़ लाख क्वांटिटी का। बाकी आप बावन बिक का हाई, बावन बिक का लो आप देख सकते हो, काफ़ी इंटरेस्टिंग हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। देन उसी के साथ साथ आप देख सकते हो दोस्तों स्टॉक में जो डिलीवरी पैटर्न आपको देखने को मिल रहा है वो लगभग बाबा बावन दशमलव ग्यारह परसेंट का। क्वांटिटी देखेंगे तो अस्सी हज़ार दो सौ क्वांटिटी देखने को मिल रही है। मतलब जो भी ट्रेडर्स यहाँ पर ट्रेडिंग करने आता होगा, Swing trade करने आता होगा, वो यही सोचता है कि मैं यहाँ पर डिलीवरी लेके जाऊँ, क्योंकि दोस्तों Swing trade करते समय पूरी फंडामेंटल चीज़ें देखनी पड़ती है, टेक्निकल चीज़ें देखना पड़ती है, ऐसे नहीं उठ के Swing trade हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर वो देखने आता है तो वो यही सोचता है कि मैंने Swing trade लिया है तो इसमें से हो सकता है कि आधी क्वांटिटी में डिलीवरी भी लेके जाऊँ। तो इस कंपनी का यहाँ पर भी ये काफ़ी अच्छा रिजल्ट एक प्रकार से देखें तो। बाकी कंपनी का इन्फॉर्मेशन अगर देखें तो आप देख सकते हो मार्च क्वार्टर और सितंबर क्वार्टर का रिजल्ट जो नंबर्स है वो भी आप यहाँ पर देख के चल सकते हो। काफ़ी बेहतरीन नंबर देखने को मिलते हैं जो लेख में आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। देन उसी के साथ साथ आपकी जो पसंदीदा चीज़ है वो है dividend. आप देख सकते हो इंटरिम dividend, ठीक है, सात सत्रह मई दो हज़ार इक्कीस, दो सौ रुपये पर शेयर का। मतलब दोस्तों मार्केट में आपको इसी हफ्ते dividend मिलने जा रहा है। तो आपको है ना, देखिए एक्स रिकॉर्ड डेट है सत्रह तारीख, तो लगभग दोस्तों आपको चौदह तारीख को इसमें इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि दोस्तों आपने देश में पता है कि जो एनएससी पे जो नया रूल आया टी प्लस टू डे का, ठीक है, तो मतलब आप चौदह को खरीदोगे, पंद्रह और सोलह तारीख तक ये शेयर फिर आपके डीमेट में क्रेडिट होंगे, देन उसके बाद ही गिनाएंगे। ये नहीं है कि आपने सोलह को खरीदा तो उनके तो लिस्ट में दिखेंगे नहीं कि आपने शेयर खरीदे हैं। शेयर जब दिखते हैं जब आपके डीमेट में आ जाते हैं। तो आपको लगभग चौदह तारीख तक इसमें इन्वेस्टमेंट करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो इतना बड़ा dividend आपको मिल रहा है और शेयर का प्राइस कितना है, मात्र पैंतीस सौ रुपये का। अगर आप यहाँ पर खरीदते हो दो सौ रुपये का dividend लेते हो तो आपको दो सौ रुपये का तो वैसे ही प्राइस होगा, मतलब आपका जो dividend है दो सौ रुपये का मिल गया। आपने दो शेयर खरीदे, ठीक है, मतलब दस शेयर खरीदे मान लीजिए, कितने के लगभग आपने खरीदे अड़तीस सौ, ठीक है, अड़तीस सौ के भाव से खरीदे तो आपने अड़तीस हज़ार में दस शेयर खरीद ले। अब आपको यहाँ पर दस शेयर पे दो सौ के हिसाब से दो हज़ार का प्रॉफिट तो हो गया, मतलब स्टॉक का प्राइस कहाँ पहुँच गया, यहाँ पर लगभग चार हज़ार पहुँच गया, ठीक है। तो ये है दोस्तों ओरिजिनल वैल्यू dividend के। अगर इसके हिसाब से आप कैलकुलेट करोगे तो आपको डेफिनेटली दोस्तों काफ़ी बेहतरीन तरीके से ये रिटर्न भी आगे देखे जाएगा, क्योंकि फाइनेंशियल रिजल्ट इन्होंने पाँच मई दो हज़ार इक्कीस को पे मतलब अपना बता चुके हैं। देन उसके साथ साथ अगर हम SHARE HOLDER पैटर्न की बात करते हैं तो आप देख सकते हो SHARE HOLDER में तिहत्तर दशमलव छब्बीस परसेंट का स्टेक प्रमोटर्स लेके बैठे, मतलब प्रमोटर्स को कोई दिक्कत नहीं, अच्छी भारी भरकम यहाँ पर अपने स्टेक लेके बैठे हुए हैं। हम यहाँ पर ये भी चेक कर सकते हैं क्या प्रमोटर्स ने अपने स्टेक को प्लेज रखा हुआ है, तो दोस्तों नहीं, क्योंकि बिल्कुल भी कंपनी में ऐसी ज़रूरत SHARE HOLDER को नहीं पड़ रही है, ना ही स्टेक होल्डर को पड़ रही है और ना ही प्रमोटर्स को पड़ रही है कि कंपनी एक भी रुपए का कोई दिक्कत दे रही है। मतलब काफ़ी अच्छी चीज़ यहाँ पर कंपनी में होने वाली है आगे भी। देन दोस्तों अगर हम स्टॉक का परफॉर्मेंस देखते हैं चार्ट पे तो आप देख सकते हो लास्ट पाँच दिन में स्टॉक में दोस्तों करीबन डेढ़ परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। लास्ट एक महीने की बात करता हूँ, एक महीने में भी लगभग सवा एक परसेंट तक की तेज़ी। लास्ट छः महीने की बात करता हूँ, छः महीने में लगभग चौदह साढ़े चौदह परसेंट की। लास्ट एक महीने एक साल की अगर मैं बात करता हूँ तो एक साल में स्टॉक ने बयालीस परसेंट तक का रिटर्न दिया है। और लास्ट अगर मैं पाँच साल की बात करता हूँ तो आप देख सकते हो दो हज़ार सोलह में कंपनी ने अभी तक करीबन दो परसेंट का रिटर्न दिया है। और ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे कंपनी मार्केट में बहुत पुरानी है दोस्तों और थोड़ी प्रेशर में भी ट्रेडिंग करती है। लेकिन दोस्तों ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे साढ़े तेरह सौ परसेंट तक का रिटर्न ये कंपनी दे चुकी है, मतलब कंपनी काफ़ी जोरदार है। हम दोस्तों अगर हम कंपनी का नाम देखते हैं तो कंपनी का नाम है दोस्तों Oracle finance service software limited. मतलब दोस्तों है ये एक आईटी कंपनी, लेकिन ये जितने भी फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है, जैसे मान लीजिए नॉन एनबीएफसी या बाहर की बैंक जैसे यूके, यूएस, ठीक है, इनको ये अपनी सॉफ्टवेयर की फैसिलिटी देती है, ठीक है। ये जितने भी आपकी आईटी सेक्टर की मतलब कंपनियां हैं, आपने देखा होगा वो भी इसी प्रकार से काम करती होगी, ठीक है। तो Oracle finance service software limited भी अपना क्या करती है, जितनी भी यहाँ पर फाइनेंशियल सर्विस है दोस्तों, वहाँ पर अपना एक आईटी का जो भी सर्विस रहता है वो वहाँ पर प्रोवाइड करती है, खास करके जो सॉफ्टवेयर रहते हैं दोस्तों उनका, ठीक है। और जितने भी मतलब बड़े-बड़े यहाँ पर जो एप्लीकेशन रहते हैं दोस्तों जिनसे फंड ट्रांसफ़र होता है, ठीक है, या बड़ी-बड़ी नॉन एनबीएफसी बैंकों से इनका टाई अप रहता है, तो इस प्रकार से ये अपना सर्विस पूरा वहाँ पर प्रोवाइड करती है, ठीक है। तो दो कम दो यहाँ पर सेगमेंट इस कंपनी में जुड़े हुए हैं, खास करके फाइनेंस और खास करके आईटी। तो ये दोनों के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग ही दोस्तों ये स्टॉक टिका हुआ है। मान लीजिए जो भी इस बैंक के साथ अभी इसका टाई अप चल रहा होगा, वो बैंक की अगर अच्छी खासी कंडीशन होगी तो डेफिनेटली इसको काफ़ी अच्छा वहाँ से रेवेन्यू जनरेट होते देखने को मिलेगा, क्योंकि उतना ही इसका एप्लीकेशन वहाँ पर दौड़ेगा, इतना ही उसकी सर्विस वहाँ पर प्रोवाइडिंग की जाएगी। देन आईटी सेक्टर की एक कंपनी है, तो अभी तो आपने देखा कि आईटी सेक्टर में कितना बोलबाला देखने को मिल रहा है, और खास करके मिड कैप आईटी कंपनियों का, ठीक है। तो इस कंपनी को भी आप फोकस में रखिए, जो आप लोगों को आगे एक अच्छा मोमेंटम जनरेट करके दे सकती है, ठीक है। तो ये बेस्ट कंपनी थी आईटी सेक्टर की, जिसके बारे में हम लोगों ने आपको अपडेट दिया। अगर आप लोगों को ये अपडेट पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर अगर आप नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। Thank you दोस्तों।